अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Hani. आज मैं आपसे दूध की बर्फ़ी बनाने वाली हूँ, यानी कि milk barfi मैं मिल्क के पाउडर में बनाने वाली हूँ। तो चलिए हम रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे ढाई कप अमूल का पाउडर ले लिया है, यानी कि दूध का पाउडर। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी, यानी कि शुगर। मैं टू थर्ड कप इसमें ले रही हूँ। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब मैं इसमें वन कप दूध ऐड कर रही हूँ। मैं इसी कप से अमूल का पाउडर लिया था, ढाई कप, तो इसी कप में मैं अब दूध ऐड किया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें एक भी लम नहीं होना चाहिए। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें एक भी लम नहीं है। हमें इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी चाहिए थी, तो इसको आप पतला भी मत कीजिएगा और ज़्यादा थिक भी मत कीजिएगा। यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है। अब हम इसका मिक्सचर इसमें ऐड करेंगे। इसको लो फ्लेम में रख लेना है। इसको लो फ्लेम में हम रख के पकाएंगे। इसको हम बार बार चलाते रहेंगे जब तक ये इसकी कंसिस्टेंसी थिक नहीं हो जाती, तब तक हम इसको पकाएंगे और इसको बार बार हम चलाते रहेंगे। अब देख सकते हैं कि मैंने पाँच मिनट हो चुके हैं, तो इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी हो चुकी है। तो फिर से हम इसको हिलाते रहेंगे और इसको ऐसे ही हम पकाते रहेंगे लो फ्लेम में। आप देख सकते हैं कि 10 मिनट के बाद इसकी कंसिस्टेंसी अब थिक हो रही है। तो इसको हम कंटिन्यूसली ऐसे ही चलाते रहेंगे। फिर से हम इसको पाँच मिनट के लिए फिर से इसको चलाएंगे हम। फिर से आप देख सकते हैं पाँच मिनट के बाद फिर से थिक हो चुका है। तो हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। तो मैंने यह कंटेनर ले लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे। अब मैंने सारे मिक्सचर को कंटेनर में निकाल लिया है। अब हम इसको अच्छे से सेट कर देंगे। यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। मैंने पिस्ता और बादाम लिया है। इसको मैंने अच्छे से स्लाइस कर लिया है। अब हम इसको डाल के इसको एक घंटे के लिए सेट के लिए रख देंगे। आप फ्रीज़र में भी रख सकते हैं, बाहर भी रख सकते हैं। अब मैं इसका लिड कवर कर रही हूँ। अब हम इसको एक घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख देंगे। अब एक घंटा हो चुका है, तो मैं इसे निकाल रही हूँ। अब।
अब हमारी milk barfi रेडी हो चुकी है। आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिले। तो मेरा आपको वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।